चलिए दोस्तों, आज हम मिलते हैं Henry Wadsworth Longfellow और उनकी बहुत प्यारी फेमस पोयम है the Village Blacksmith, वो भी देख लेते हैं। बहुत हार्ड है पर इतनी भी नहीं है, और उसके बाद मैं हिंदी अनुवाद भी बताऊंगी। तो चलिए।
Under a spreading chestnut tree, the village smithy stands. The smith, a mighty man is he, with large and sinewy hands, and the muscles of his brawny arms are strong as iron bands. His hair is crisp and black and long, his face is like the tan, his brow is wet with honest sweat, he earns whate'er he can, and looks the whole world in the face, for he owes not any man. Week in, week out, from morn till night, you can hear his bellows blow, you can hear him swing his heavy sledge, with measured beat and slow, like a sexton ringing the village bell when the evening sun is low. And children coming home from school look in at the open door. They love to see the flaming forge and hear the bellows roar, and catch the burning sparks that fly like chaff from a threshing floor. He goes on Sunday to the church and sits among his boys. He hears the parson pray and preach. He hears his daughter's voice singing in the village choir, and it makes his heart rejoice. It sounds to him like her mother's voice singing in paradise. He needs must think of her once more, how in the grave she lies, and with his hard rough hand he wipes a tear out of his eyes. Toiling, rejoicing, sorrowing, onward through life he goes. Each morning sees some task begin, each evening sees it close. Something attempted, something done, has earned a night's repose. Thanks, thanks to thee, my worthy friend, for the lesson thou hast taught. Thus at the flaming forge of life our fortunes must be wrought. Thus on its sounding anvil shaped, each burning deed and thought.
समझ में नहीं आ रहा है? अरे कोई बात नहीं, हिंदी में मैं बता देती हूँ ना। The Village Blacksmith मतलब यहाँ पे जो आप आदमी देख सकते एक ब्लैक स्मिथ है, इसका काम ही यही है। ये जो पेड़ दिख रहा है इसके नीचे आप ये टूटी फूटी सी एक मस्त सी झोपड़ी देख रहे हैं और इसके अंदर ये जो स्मिथ है ये हमेशा अपना काम करते हुए दिखता है। इसकी बॉडी देखिए, इसके मसल्स देखिए, इसके हैंड्स देखिए, ये कितने स्ट्रांग हो गए हैं क्योंकि कंटिन्यू ये लोहे को आकार देने का काम करता है।
और एक लोहे से दूसरे लोहे पर जब ये ज़ोर ज़ोर से मारता है तब वो आकार ले लेता है। इसके हेयर्स जो है, इसके बाल जो है, ये सख्त काम करने के कारण ये जो क्रिस्पी हो गए हैं और ब्लैक है, लॉन्ग है। इसके ब्रोज जो है ये हमेशा गीले मतलब स्वेट से गीले रहते हैं, कभी सूखे नहीं रहते हैं। और इसने जो भी मिल जाता है वो उस पहन लेता है। इसने कभी बाहर की दुनिया ज़्यादा देखी नहीं है, इसके चेहरे से ही नज़र आता है। बहुत ही भोला भाला हार्ड वर्किंग सा आदमी है। और ये जैसे आ, मतलब दूसरे लोगों की तरह नहीं है, अपना काम से काम है, जब ज़रूरत पड़ती है तभी वो बाहर निकलता है और बाकी के दिनों में उसकी हमेशा का सेम काम रहता है। आग के सामने अपना काम करते रहो, ज़ोर ज़ोर से हथेड़ो हथो हथौड़ा जो रहता है, हथेड़ों हथौड़ा से वो क्या करता है, आयरन को मतलब लोहे को एक परफेक्ट शेप देने की कोशिश करता है। इसका आवाज़ जो है ना, जैसे एक चर्च में बेल बजती है रिंग, उस बेल की तरह बेल की तरह बिल्कुल सुनाई देता है। सुबह से लेके शाम के टाइम तक ये अपना काम करता रहता है। जब लोग, जब बच्चे स्कूल से घर वापस आते हैं तो उन्हें दरवाज़ा खुला दिखता है और वो उनका वो जो फ्लेमिंग और वो जो आवाज़ है, ये बच्चों को बहुत पसंद आती है। इतना हार्ड वर्किंग करता हुआ आदमी कभी थका हारा सा नहीं दिखता है, हमेशा कंटिन्यूली अपने उसी फोर्स में, उसी रिदम में वो काम करता है। ये बच्चों को देखना बहुत पसंद आता है, बच्चे झुक झुक के उसे ये काम करते हुए देखते हैं। हर संडे के दिन ये चर्च में जाते हैं और अपने बच्चों के साथ वहाँ पे बैठते हैं और उन्हें बहुत प्राउड फील होता है जब वो प्रेयर सुनते हैं और उस प्रेयर के बीच में जो उनकी लड़की है उसका आवाज़ जब वो सुनते हैं तो वो बहुत ही अच्छा महसूस कर लेते हैं कि मैं चाहे कितना भी तगड़ा काम क्यों ना करूँ, लेकिन मेरे घर में मेरी बेटी प्यारी अभी भी उसकी आवाज़ अपनी अपनी मतलब उनकी मम्मी के जैसे उन्हें सुनाई देती है, जो अब स्वर्ग में रह रही है। और वो सोचा करते कि जब मेरी माँ भी गाती होगी तो शायद से उसकी भी आवाज़ ऐसी आती होगी और वो बाद में मम्मी के ग्रेवयार्ड मतलब मम्मी की जो ग्रेव है उसके ऊपर वहाँ पे जाके कब्र पे जाके रोते हैं कि मम्मी तुम ऐसे कैसे हो सकती हो, तुम मुझे छोड़ के इतनी गहरी नींद में यहाँ कैसे सो सकती हो। उनकी आंखों में आंसू आ जाते। वो अपनी मम्मी से बहुत प्यार करते हैं जो उन्हें छोड़ के चली गई है, उसके लिए अपने रफ हाथों से वो रोते हैं, उनके आंसू पोंछते हैं। और ये दुख ये दर्द अपने अंदर सिमट के रहते हैं और फिर भी ज़िंदगी अपने ही तरीके से ये जीते हैं। फिर से सुबह मॉर्निंग हो जाती है, वही अपना काम करना शुरू कर देते हैं और ये तब तक करते हैं जब तक कि इवनिंग ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने हार्ड वर्किंग है ये और इन्हें क्या है, इन्हें फ़क्त और फ़क्त इनकी माँ का प्यार, इनके बच्चों का प्यार, यही इनको चाहिए। दुनिया की कोई भी चीज़ इन्हें नहीं चाहिए। और यहाँ पे राइटर यही बोलते हैं कि ये जो the village blacksmith है, इनकी ज़िंदगी से मैं यही सीखता आता हूँ और यही मैं समझता आता रहूँ कि अपनी ज़िंदगी जो है ये एक लोहे की तरह है, इसे कहीं से भी कैसे भी परफेक्ट अगर शेप देना है तो एक ब्लैक स्मिथ की तरह हमें आग में हमेशा जूझते हुए काम करना पड़ेगा। जैसे कि ब्लैक स्मिथ कंटिन्यू काम करता रहता है, वैसे ही हमें भी काम करना पड़ेगा, तभी हमारे लाइफ को एक परफेक्ट शेप और हमारे किए गए हर कर्म को फल मिलेगा। मुझे भी फल दे दो भाई, मेरे भी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हिट कर दो, फेमस कर दो और ऐसे ही देखते रहो मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को। धन्यवाद।